की वीडियो की श्रृंखला में हमने पिछला वीडियो देखा था taxable perquisites for all employees. उसमें मैंने कहा था कि कुछ ऐसे सुविधाएँ जो सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य हैं, लेकिन जिसके रूल्स थोड़े से बड़े हैं, उनको मैंने अलग से वीडियो में समझाया है। उसी में हाउस facility एक ऐसी सुविधा है जो सभी कर्मचारियों के लिए पूर्णतः कर योग्य है, लेकिन चूँकि इसके रूल्स थोड़े से बड़े हैं तो इसको मैंने अलग से वीडियो में बताया है। एक वीडियो मैं यहाँ पे लूँगी आपको सिर्फ Theory समझाने के लिए, और फिर इसके प्रैक्टिकल समझाने के लिए मैंने आगे इसके और वीडियोस भी बनाए हैं। तो इस वीडियो में सिर्फ कवर करेंगे अपन Theory. इनकम फ्रॉम सैलरी, इसमें जो सुविधाएँ आपकी हैं उसमें रेंट फ्री हाउस facility यानी मुफ्त मकान की सुविधा अपने आप में एक मुख्य सुविधा है, जो लगभग हर क्वेश्चन में जब आप क्वेश्चंस आप देखेंगे प्रैक्टिस करने के लिए तो उस क्वेश्चन में या तो हाउस रेंट अलाउंस की सुविधा का पॉइंट आपको सॉल्व करना होगा या फिर मुफ्त मकान की सुविधा का। तो ये दोनों ही पॉइंट मकान के अपने आप में इंपॉर्टेंट है, हाउस रेंट अलाउंस भी और मुफ्त मकान की सुविधा भी। तो थोड़ा सा इसको ढंग से समझिएगा, पढ़िएगा, याद कीजिएगा इसको रूल्स वगैरह को, ताकि आगे एग्जाम्पल करते समय आपको दिक्कत ना आए। इस सुविधा के मूल्यांकन को हम यहाँ पे चार भागों में बांट के समझेंगे। पहला, असुसज्जित मकान की सुविधा, अनफर्निश्ड हाउस facility. दूसरे स्टेप में हम सीखेंगे फर्निश्ड हाउस facility, सुसज्जित मकान की सुविधा। ये दोनों सुविधाएं भी दो तरह से हो सकती हैं, एक हो सकती है आपकी मुफ्त, एक हो सकती है आपकी रियायती दर पर। मुफ्त मतलब मकान आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिया हुआ है, आपका नियोक्ता आपसे कुछ भी चार्ज नहीं करता है, तब वो कहलाएगी मुफ्त मकान की सुविधा। और यदि आपका नियोक्ता इस मकान की सुविधा के लिए आपसे कोई राशि चार्ज कर रहा है, कुछ राशि आपसे वसूल कर रहा है, तो फिर मकान मुफ्त नहीं होगा, हमारे लिए रियायती दर पे होगा, थोड़ा सा सस्ता होगा, तो हम उसको बोलेंगे रियायती दर पे मकान की सुविधा। तो उन पहले हम देखेंगे सुसज्जित असुसज्जित में क्या नियम ध्यान रखने हैं, और फिर हम देखेंगे मुफ्त मकान की सुविधा के मूल्यांकन में और रियायती दर में क्या अंतर है। तो पहला, असुसज्जित मकान की सुविधा का मूल्यांकन। इसमें भी जो फर्स्ट पॉइंट है वो है अपना सरकारी कर्मचारी। यदि अपन जिसका प्रश्न हल कर रहे हैं वो कर्मचारी एक सरकारी कर्मचारी है, तो फिर आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे सुविधा का मूल्यांकन, क्योंकि सुविधाओं में अपन अलाउंसेज में अपन रूल्स याद करते हैं ये देखने के लिए कि कितनी राशि आपकी कर मुक्त है, कितनी राशि आपको प्राप्त हुई है, और रूल्स हम देखते हैं कितनी राशि अपनी कर मुक्त है जिसमें अपने को कर नहीं देना है। प्राप्त राशि में से आप कर मुक्त राशि को घटाते हैं, शेष राशि आपकी कर योग्य होती है जिसको अपन ग्रॉस सैलरी में शामिल करते हैं।
सुविधाओं में आपको जो नियम के अकॉर्डिंग जो राशि निकालनी है वो अपनी करयोग्य राशि ही होगी। इस नियमों से जो राशि निकलेगी वो वो राशि है जो आपको ग्रॉस सैलरी के अंदर शामिल करनी है। तो यहाँ पे अपन देखेंगे सुविधा का मूल्यांकन कैसे करना है। मूल्यांकन में यदि वो सरकारी कर्मचारी है तो हम सुविधा का मूल्य इस तरह से निकालेंगे कि नियमानुसार अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट रूल्स उस कर्मचारी से अपन कितनी राशि वसूल करते यदि ये मकान की सुविधा आपको फ्री नहीं दी हुई होती। मतलब यदि आपका सरकारी कर्मचारी कोई सुविधा फ्री नहीं मिलती तो उसका नियोक्ता अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स कितनी राशि वसूल करता, इसकी सूचना प्रश्न में आपको दे रखी होगी। तो जितनी राशि वो वसूल करता वही हमारी सुविधा का मूल्य हो जाएगा। पर यदि कर्मचारी आपका अर्ध सरकारी, स्थानीय सत्ता का या प्राइवेट सेक्टर का है, मतलब सेमी गवर्नमेंट का है या लोकल अथॉरिटी का है या प्राइवेट एम्प्लॉयज़ यदि हैं, तो फिर मूल्यांकन को अपन दो भागों में बांटेंगे। पहला, यदि मकान का स्वामी नियोक्ता है, दूसरा, यदि मकान का स्वामी नियोक्ता नहीं है। मतलब दो चीज़ करेंगे, यदि मकान का स्वामी नियोक्ता है और स्वामी नियोक्ता नहीं है। यदि स्वामी नियोक्ता है तो फिर अपन देखेंगे किराए सुविधा के लिए वहाँ की जनसंख्या। यदि जनसंख्या 10 लाख तक ही है तो सुविधा होगी सैलरी का 7.5 परसेंट। यदि जनसंख्या 10 लाख से 25 लाख के बीच में है तो सुविधा का मूल्य होगा सैलरी का 10 परसेंट। यदि जनसंख्या 25 लाख से ज़्यादा है तो सुविधा का मूल्य होगा 15 परसेंट। तो यदि आपका जो मकान सुविधा के रूप में कर्मचारी को दिया हुआ है, यदि नियोक्ता उसका स्वयं मालिक है, तो उस स्थिति में हम जिस जगह वह काम कर रहा है वहाँ की जनसंख्या देखेंगे और जनसंख्या डिसाइड करेगी कि सुविधा का मूल्य क्या होगा, जो आपका सैलरी पे बेस है। अब सैलरी में क्या क्या शामिल करेंगे ये मैं आपको आगे बताऊंगी। यहाँ पे सैलरी मतलब बेसिक सैलरी नहीं है, अपने आप एक सैलरी का मीनिंग है जो अपन आगे देखेंगे कि सैलरी में क्या क्या चीज़ शामिल करेंगे। वो जो सैलरी निकलेगी उसका अपन निकालेंगे। जनसंख्या 10 लाख तक तो है तो 7.5 परसेंट, दस लाख से 25 लाख के बीच में है तो 10 परसेंट, पच्चीस लाख से ज़्यादा है तो 15 परसेंट। पर यदि नियोक्ता का मकान का स्वामी नहीं है, वो किराए पर लेके दे रहा है सुविधा के लिए, तो फिर नियोक्ता ने उस मकान का कितना किराया चुकाया है या फिर सैलरी का 15 परसेंट। फिर हम दो राशियों की तुलना करेंगे और दोनों में से जो भी कम होगा वो हमारी सुविधा का मूल्य कहलाएगा। यानी यदि आपका नियोक्ता किराए पर मकान लेके फिर अपने कर्मचारी को दे रहा है तो उस स्थिति के अंदर नियोक्ता अपने मकान के लिए जो भी राशि चुका रहा है वो चुकाई गई राशि या फिर सैलरी का 15 परसेंट जो भी कम होगा सुविधा का मूल्य कहलाएगा। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। पहले आप क्वेश्चन में देखेंगे कि मकान का स्वामी नियोक्ता है कि नहीं है, पहचानेंगे कैसे? यदि प्रश्न में वास्तविक किराए की सूचना है मतलब किराए पर लेके दिया हुआ है, यदि वास्तविक किराए की सूचना नहीं है इसका मतलब आपको किराए पर लेके नहीं दिया है। तो किराए पर लेके नहीं दिया है तो अपन देखेंगे जनसंख्या, किराए पर लेके देखे दिया है तो हम देखेंगे कितना किराया चुका है या सैलरी का फिफ्टीन परसेंट। अब हम देखिए यहाँ पे जो बार बार एक मीनिंग आ रहा है salary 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 salary, salary में क्या क्या शामिल करेंगे। तो इसका जो है कि सैलरी में क्या क्या शामिल होगा, इस सैलरी में शामिल होगा बेसिक सैलरी, इसमें शामिल होगा कमीशन। कमीशन यहाँ पे दोनों तरह के आएंगे, ऑन सेल्स भी आएगा और ऑन सैलरी। किसी भी तरह का कमीशन हो आपको सैलरी के अंदर शामिल करना है जब आपको मकान की सुविधा का मूल्यांकन करना है। बोनस इसमें शामिल करना है। डीए वही कंडीशनल है आपका, कंडीशन मतलब सेवा शर्तों के अनुसार हो, ये प्रश्न में लिखा हुआ है, या फिर किसी भी रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए, जैसे पीएफ है, पेंशन है, ग्रेचुटी है, कंपनसेशन है, किसी भी रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए यदि डीए को शामिल कर रहे हैं अपन, तो फिर डीए अपना यहाँ पर भी शामिल किया जाएगा। तो या तो आप प्रश्न को पढ़ के देख लो, साफ साफ लिखा होगा डीए के आगे कि सेवा शर्तों के अनुसार है या नहीं है। ऐसा लिखा हुआ नहीं है तो आप पूरा क्वेश्चन पढ़ के देखिए, उस प्रश्न में तो कोई भी रिटायरमेंट बेनिफिट है, चाहे वो पीएफ के नाम से दे रखा हो प्रश्न में, कंपनसेशन के नाम से, या पेंशन के नाम से, या ग्रेचुटी के नाम से, आप देखिए उसकी गणना करने के लिए क्या डीए को शामिल कर रहे हैं क्या। यदि वहाँ पे डीए को शामिल कर रहे हैं तो फिर डीए आपका यहाँ पर भी शामिल किया जाएगा, यानी वो अपना कंडीशनल हो जाएगा, वो आपको हर जगह शामिल करना है जहाँ जहाँ भी कंडीशनल डीए शामिल होता है। इसके अलावा कोई भी, इसके अलावा कोई भी भत्ते, डीए के अलावा बाकी सारे भत्तों की कर योग्य राशि भी आपको उसमें शामिल करनी है। उसके अलावा जिस अवधि का अपन मकान का सुविधा का मूल्यांकन निकाल रहे हैं उस अवधि में आपको कोई भी मौद्रिक वेतन मिल रहा है किसी भी नाम से, चाहे पुराने पेंशन की नियुक्त पेंशन प्राप्त हो रही हो, चाहे आपको अर्जित अवकाश का वेतन प्राप्त हो रहा हो, चाहे उस अवधि के लिए आपको कोई भी अन्य पैसा कैश के फॉर्म में, मॉनेटरी फॉर्म में मिल रहा हो, वो भी आपको जोड़ना है। तो क्या क्या आ जाएगा इसके अंदर अपना, यहाँ पे अपनी आ जाएगी number one basic salary, number two दोनों प्रकार का commission, number three bonus, number four conditional DA. Conditional है, ये शर्तें पूरी करेगा तब तो आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। नंबर फाइव, इस डीए के अलावा बाकी जितने भी कर योग्य भत्ते हैं आपको शामिल करने हैं। नंबर छः, जिस अवधि के लिए अपन मकान की सुविधा का मूल्यांकन कर रहे हैं उस अवधि में, उस अवधि के लिए यदि आपको कोई भी राशि मौद्रिक फॉर्म में, मॉनेटरी फॉर्म में मिल रही है तो वो भी आपको इसके अंदर जोड़ देनी है। यही जो सैलरी निकलेगी, इस सैलरी को अपन यहाँ पर भी लेंगे और इसी सैलरी को अपन यहाँ पर भी लेंगे। अब अगला पॉइंट देखो, संबंधित अवधि मतलब, संबंधित अवधि से मतलब है कि वो अवधि जिसके लिए आपको मुफ्त मकान की सुविधा दे रखी है। ये बारह महीने की भी हो सकती है, ये बारह महीने से कम अवधि की भी हो सकती है। तो जिस अवधि के लिए आपको दिया हुआ है उस अवधि के लिए ही आपको सैलरी का मीनिंग निकालना है। इसमें एक चीज़ ध्यान रखनी है, यदि कर्मचारी एक से अधिक नियोक्ता के पास नौकरी करता है, मतलब किसी एक जगह फुल टाइम काम कर रहा है, कहीं पर एक से अधिक जगह पार्ट टाइम काम कर रहा है, ऐसी कोई स्थिति है, तो चाहे मकान की सुविधा एक ही मालिक ने दी हो, जब आप सैलरी निकालेंगे तो सैलरी आपको सभी की शामिल करनी है। जितने भी लोगों के यहाँ काम कर रहा है उन सब की सैलरी आएगी, उन सब का भत्ते आएंगे, उन सब के मौद्रिक वेतन आएगा, वो सब शामिल कर रहे हैं, चाहे मकान की गणना अपने को एक ही नियोक्ता ने दी हो।
एक ही नियोक्ता देगा क्योंकि एक ही मकान में आप एट ए टाइम रह सकते हैं, तो सुविधा तो आपको एक ही नियोक्ता देगा, लेकिन वेतन में सभी नियोक्ताओं का वेतन अपने को शामिल करना है। इसमें भारत के बाहर उपार्जित वेतन, यदि आप भारत के बाहर कुछ काम करने गए हैं या भारत के बाहर आपने कुछ चीज़ इन्वेस्ट की है जहाँ से पैसा आपको मिल रहा है, तो वो वेतन भी आपको इसके अंदर शामिल करना है। अगला पॉइंट है, यदि प्रश्न में वास्तविक किराए की जगह पे ये लिखा हुआ उचित किराया है, मतलब प्रश्न में सूचना ये तो वास्तविक किराया दे रखा है, तब तो ऑब्वियस है किराए पे लेके दिया है, तब तो अपन सुविधा का मूल्यांकन निकालेंगे सैलरी का फिफ्टीन परसेंट या फिर किराया जो भी कम हो। पर प्रश्न में लिखा हुआ है उचित किराया दे रखा है, उचित किराया मतलब मकान स्वयं नियोक्ता का है। फिर हम क्या देखेंगे, फिर हम देखेंगे उसकी जनसंख्या, और जनसंख्या डिसाइड करेगी सुविधा का मूल्य कितना होगा। अब अगला पॉइंट, यहाँ तक तो सुविधा अपने मूल्य निकलता है, ये जो सुविधा है ये अपनी कहलाएगी असुसज्जित सुसज्जित मकान तक के नियम हो गए। अनफर्निश्ड, ये जो हाउस निकले अपना, ये अपना निकलेगा value of unfurnished house facility. अब फर्निश्ड मतलब आपको मकान के साथ फर्नीचर या कोई घरेलू उपकरण भी साथ में वो दे रहा है। जैसे आपको मकान के साथ उसने सोफ़ा सेट भी दे दिया, आपको फ्रिज दे दिया है, आपको टीवी दे दी है, या कोई भी अन्य जो उपकरण काम अपने घर में काम आते हैं वो सब आपको दिए हैं, तो मकान क्या हो जाएगा हमारे लिए फर्निश्ड हो जाएगा। एक तो आपको सारे इक्विपमेंट के साथ मकान मिलता है और एक आपको केवल मकान मिलता है। केवल मकान मिलता है वो अनफर्निश्ड है, फर्नीचर और सारे इक्विपमेंट के साथ मिलता है तो वो हमारे लिए फर्निश्ड है। तो यदि फर्निश्ड मकान आपको मिल रहा है सुविधा के रूप में, तो उस स्थिति में हम क्या करेंगे, पहले तो इस तरीके से इन सारे नियमों को अपन ध्यान रख के निकाल लेंगे। Value of unfurnished house facility यानी असुसज्जित मकान की सुविधा का मूल्य, और उसमें फिर अपन फर्नीचर का और उपकरणों के मूल्य को और जोड़ देंगे तो क्या निकल जाएगा हमारे लिए, फर्निश्ड हाउस facility यानी सुसज्जित मकान की सुविधा मिल जाएगी। तो कैसे निकालेंगे, अब इसमें भी ये ध्यान रखना है कि ये जो फर्नीचर और उपकरण है नियोक्ता अपने पास से दे रहा है कि किराए पे लेके दे रहा है। यदि वो अपने पास से दे रहा है तो अपन लेंगे डेप्रिसिएशन, तो कॉस्ट का पार्ट क्या हो जाएगा, उसकी लागत का टेन परसेंट आपको सुविधा में जोड़ के दिखाना है। और यदि उसने किराए पर लेके दिया है तो जो भी किराया आपने दिया होगा वो किराया आपको सुविधा के मूल्य में जोड़ना है। मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, यदि नियोक्ता ने आपको मकान के साथ फर्नीचर और घरेलू उपकरण भी दिए हैं तो आपको पहले तो देखना है कि ये उसने खुद के पास से दिए हैं कि किराए पे लेके दिए हैं। यदि खुद के पास से दिए हैं तो लागत का टेन परसेंट आपको मकान की सुविधा में जोड़ के दिखाना है। यदि आपने किराए पर लेके दिए हैं तो चुकाया गया किराया आपको मकान की सुविधा में जोड़ कर दिखाना है। अब अगला पॉइंट क्या कहता है, यदि मकान की सुविधा मुफ्त नहीं है, अब जैसे यहाँ तो मुफ्त हो गई, यदि मुफ्त नहीं है, आपका नियोक्ता आपसे कुछ भी राशि वसूल कर रहा है, ये मकान सुविधा नहीं, आगे जितनी भी सुविधाएं अपन पढ़ेंगे, आगे जैसे नौकर की सुविधा आती है या कार की सुविधा आती है या कोई शिक्षा की सुविधा, कोई भी सुविधा अपन पढ़ते हैं, उन सब पे ये नियम लागू होता है। ये पॉइंट यूनिवर्सल है अपना।
किसी भी सुविधा के लिए यदि आपका नियोक्ता आपसे कोई राशि वसूल कर रहा है तो वो राशि अपन क्या करेंगे, उसकी सुविधा के मूल्य में से अपन घटा कर दिखा देंगे, तो वो क्या हो जाएगी अपने लिए, रियायती दर पर मकान की सुविधा हो जाएगी। जैसे सपोज करो कि कोई मकान था, आपने नियम से सॉल्व किया तो मकान की सुविधा का मूल्य आ रहा है सपोज को दस हज़ार रुपये, आपने साथ में फर्नीचर दिया है, फर्नीचर की किराया आ रहा है चार हज़ार रुपये, तो सुविधा का मूल्य कितना हो गया अपने लिए, चौदह हज़ार। ये तो हो गया value of rent free furnished house facility. अब वहाँ लिखा हुआ है कि नियोक्ता इस मकान के लिए आपसे तीन हज़ार रुपये वसूल करता है, तो चूँकि अपने को फ्री में पड़ रहा है चौदह हज़ार का, लेकिन तीन हज़ार चूँकि हमसे वो वसूल कर रहा है, चार्ज कर रहा है, तो फिर हम तीन हज़ार रुपये यहाँ से घटा देंगे, तो हमारे लिए कितने का पड़ेगा ये, ये सुविधा पड़ेगी हमारे लिए ग्यारह हज़ार रुपये की। तो हम इनकम में कितना जोड़ के दिखाएंगे, ग्यारह हज़ार रुपये जोड़ के दिखाएंगे। यानी पहले मकान की सुविधा मूल्य प्लस फर्नीचर की सुविधा का मूल्य माइनस आपने कितना उसमें से चार्ज कर लिया है। अब कुछ स्थितियां ऐसी भी हैं जब मकान की सुविधा अपने लिए पूर्णतः करमुक्त है। कौन कौन सी है? हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को, केंद्रीय मंत्री को, जो खान पे काम करते हैं ऐसे व्यक्तियों को, जो समुद्र तट पर तेल खोजने के स्थान पे यानी सी शोर पे जो काम कर रहे हैं आपके, जितना भी ऑयल वाला जो प्लांट वगैरह होता है वहाँ पे कोई व्यक्ति को रहने की सुविधा दे रखी है, किसी प्रोजेक्ट पे आपको कोई काम दे रखा है अपने को, तो प्रोजेक्ट शुरू होने से प्रारंभ होने तक किसी डैम एरिया पर या फिर किसी पावर जनरेशन प्लांट पर यदि आपको मकान की सुविधा मिली है तो पूर्णतः करमुक्त होगी। कहाँ कहाँ पर? हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को, केंद्रीय मंत्रियों को, खान में काम करने वालों को, समुद्र तट पर कोई काम कर रहा है, किसी प्रोजेक्ट पे कोई व्यक्ति काम कर रहा है, किसी डैम पे कोई व्यक्ति काम कर रहा है या पावर प्लांट पे कोई व्यक्ति काम कर रहा है, तो वहाँ पे जो रहने की सुविधा दी गई होगी वो पूर्णतः करमुक्त होगी। यानी जो भी रिमोट एरिया में है, जो दूरस्थ स्थानों पे जो मकान की सुविधा है वो पूर्णतः करमुक्त होगी। इसी प्रकार से यदि किसी कर्मचारी का ट्रांसफ़र हो गया है तो ट्रांसफ़र होने पर नब्बे दिनों तक आपको सुविधा कैसे निकालनी है कि नब्बे दिनों तक यदि कर्मचारी मतलब ट्रांसफ़र हो गया, जहाँ वो अभी रह रहा है वहाँ पे भी उसको मकान मिला हुआ था और ट्रांसफ़र होके जहाँ गया है उसको वहाँ पर भी मकान दे दिया है रहने के लिए, यानी दोनों जगह मकान है उसके पास, पुरानी वाली जगह पर भी और नई जगह पर भी। तो नब्बे दिनों तक तो क्या करेंगे कर्मचारी दोनों जगह में से जो सुविधा दे रखी है कोई एक मकान जिसका मूल्य कम होगा उसको अपन शामिल करेंगे। जैसे एक मकान सबको जयपुर से ट्रांसफ़र होकर बॉम्बे गया, जयपुर में भी मकान दे रखा था और बॉम्बे में मकान दे रखा है, तो अपन जयपुर और बॉम्बे को कंपेयर करेंगे, जिसका सुविधा का मूल्य कम होगा उसको अपन इनकम के अंदर जोड़ के दिखाएंगे। लेकिन यदि नब्बे दिनों के बाद भी कर्मचारी उस मकान को खाली नहीं करता है, पुराने मकान को, तो फिर अपन क्या करेंगे, दोनों मकानों का जो भी सुविधा का मूल्य होगा उन दोनों मकान की सुविधा का मूल्य को अपन जोड़ के कर योग्य करेंगे। यानी फिर जयपुर के मकान का मूल्य भी आएगा प्लस बॉम्बे के मकान का मूल्य भी आएगा। तो ये नियम भी आपको इसके अंदर ध्यान रखना है।
मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर देती हूँ वापस से अपन ने यहाँ पे क्या क्या देखा है। इसमें पहले आपको देखना है असुरक्षित मकान में सरकारी कर्मचारी है तो कैसे करना है, अर्ध सरकारी में खुद का मकान है तो कैसे करना है, किराए पे लेके दिया तो कैसे करना है, फिर केवल मकान दिया है तो क्या ध्यान रखना है, मकान साथ फर्नीचर है तो क्या ध्यान रखना है, सैलरी का मीनिंग क्या क्या होगा इसको अच्छे से समझना है आपको, ठीक है। कोई राशि आपने वसूल की है तो आपको घटा के दिखानी है, ये ध्यान रखनी है अपने को, और कहाँ कहाँ पे करमुक्त है और ट्रांसफ़र के केस में कब तक आपको कैसे निकालना है, ये सारे नियम आपको ध्यान रखने हैं। जब भी प्रश्न में पॉइंट आएगा तो सारे नियम यदि आपको याद होंगे, क्लियर होंगे तो करने में दिक्कत नहीं आएगी, नहीं तो बार बार आप अटकेंगे इसको सॉल्व करने में, क्योंकि थोड़ा सा ये अटका देता है आपको सॉल्व करने में यदि आपको ढंग से नियम क्लियर नहीं हो। तो आप इस वीडियो को देखने के बाद जो नोट्स में लिंक वापस शेयर कर दूंगी, वैसे मैंने पिछले वीडियो में भी लिंक शेयर किया था, आप उस नोट्स के अंदर पढ़ के उस नोट्स को अपने अपने अकॉर्डिंग अपनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करके वापस लिख सकते हैं। लिख के उसको याद कीजिए, समझिए, कोई दिक्कत आए तो मुझसे पूछिए। अब इसके बाद मकान की सुविधा अपने को होटल में भी मिल सकती है रहने के लिए। रहने की सुविधा जरूरी नहीं मकान में हो, होटल में भी हो सकती है। तो होटल के क्या क्या नियम है? यदि नियोक्ता कर्मचारी को रहने के लिए सुविधा होटल में देता है तो फिर नियोक्ता द्वारा खर्च की गई राशि या वेतन का ट्वेंटी फोर परसेंट, वेतन मतलब वही जो अपन ने पहले पढ़ा था, तो वेतन का ट्वेंटी फोर परसेंट या होटल में खर्च की गई राशि जो भी कम होगी वो सुविधा का मूल्य मानी जाएगी। इसमें से कोई राशि आपने वसूल की है तो क्या करना है, अपने को घटा के दिखा देना है। दूसरा, यदि यदि होटल की सुविधा ट्रांसफ़र की स्थिति में है तो आपकी पंद्रह दिन तक की सुविधा क्या होगी हमारे लिए करमुक्त होगी, पंद्रह दिन के बाद जो होगी वो हमारे लिए टैक्सेबल होगी। मतलब किसी व्यक्ति का ट्रांसफ़र हो गया है तो नियोक्ता मान के चलता है कि शिफ्टिंग में उसको कुछ टाइम तो लगेगा कम से कम, तो पंद्रह दिन तक यदि नियोक्ता आपको होटल में रहने की सुविधा दे रहा है तो क्या होगा, अपने लिए पूर्णतः करमुक्त होगी। वेतन का मतलब वही है जो मैंने पहले किया था, यानी वही बेसिक सैलरी आएगी, कमीशन आएगा, बोनस आएगा, डीए कंडीशनल आएगा, टैक्स अलाउंसेज आ जाएंगे और मौद्रिक राशि आ जाएगी। होटल में आपके गेस्ट हाउस, मोटल वोटल सब, धर्मशाला सब शामिल करेंगे इसके अंदर। तो ये वो पॉइंट्स हैं जो आपको रेंट फ्री हाउस facility के लिए याद करने हैं और समझने हैं। अगले वीडियो में बताऊंगी आपको इन सारे नियमों को ध्यान में रखते हुए अपने को पॉइंट टू पॉइंट सॉल्व कैसे करना है, कर योग्य राशि कैसे निकालनी है। आज के लिए इतना ही।